दोस्तों, अगर आपकी बाइक की या यूपीएस की battery ख़राब हो जाती है तो आप क्या करते हैं? सिंपली या तो उसको कबाड़ी को बेच देते हैं या फिर फेंक देते हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको इस video में वो solution बताऊंगा कि आपकी वही ख़राब battery बिल्कुल नए के जैसे वर्क करेगी। कोई temporary jugad नहीं बताऊंगा दोस्तों कि मैं उसमें पानी डाल के या जुगाड़ करके नहीं, ये solution बिल्कुल परमानेंट होगा। और ये solution करने के बाद आपकी battery की लाइफ जो है चार गुना बढ़ जाएगी। जैसे अगर आपकी फिलहाल ये लेड एसिड battery दो साल में ख़राब हुई है तो वो battery आपकी कम से कम आठ साल चलेगी। बस आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हैं तो दोस्तों मैं गारंटी से कह सकता हूँ इस battery को कोई भी ठीक कर सकता है, भले ही उसको ज़्यादा नॉलेज ना हो इलेक्ट्रॉनिक्स की तब भी। अगर फिर भी आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो इस वीडियो को लेकर तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो काफ़ी कम प्राइस में आपकी battery ठीक हो जाएगी और वैसे ही काम करेगी जैसे एक नई battery काम करती है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी दबाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ashoka tech. तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज हम यहाँ एक कमाल का काम करने वाले हैं। ये battery आपकी बाइक की भी हो सकती है और आपके यूपीएस की भी हो सकती है, या फिर ये आपके ऐसे किसी भी डिवाइस की हो सकती है जिसमें 12 वोल्ट की battery यूज होती है। दोस्तों आज मैं जो आपको इस video में तरीका बताने जा रहा हूँ battery को ठीक करने का, उससे आप किसी भी 12 वोल्ट की battery को ठीक कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी साइज की हो। तो सबसे पहले इस battery को खोल लेंगे। दोस्तों हमें इस battery को तोड़ना नहीं है, हमें इसको खोलना है। इसे हम अच्छे से काटेंगे और इसके अंदर जो भी है उसे बाहर निकाल लेंगे। मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा एक एक चीज के प्राइस की, कहां से लिया, कहां से खरीदा, आपको कहां से खरीदने पर क्या चीज कितने की पड़ेगी, ये पूरी जानकारी मैं आपको इस video में दूंगा। और आपकी battery पहले की तरह काम करेगी जैसे नई battery काम करती है। तो चलिए दोस्तों इसको खोल लेते हैं। इसके लिए आप इस तरह की मेटल काटने वाली आरी का यूज कर सकते हैं। ये काटते वक्त हिले ना, इसके लिए आप किसी क्लैंप का यूज कर सकते हैं या फिर भाई या फ्रेंड की मदद ले सकते हैं इसको होल्ड करने के लिए। तो ऐसे इसे खोलना है। इसके अंदर क्या क्या है ये मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों कई बैटरियों में प्लेट ऊपर वाले टॉप कवर में सेट होती है, इसलिए ऊपर वाला कवर आसानी से नहीं निकलता, पर इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अंदर वाली प्लेटों को भी काट दीजिए। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर बहुत सी प्लेटें होती हैं, एनोड और कैथोड, जो ऐसे सेल के रूप में लगी होती है। इन सभी को हम बाहर निकाल के फेंक देंगे क्योंकि ये battery पूरी तरह से खराब है। हमें इस battery का बस ये बॉक्स यूज करना है। अब देखिए दोस्तों, इस battery के अंदर ये अलग अलग पार्टीशन बने हुए हैं प्लास्टिक की छोटी छोटी सीट से। इन सभी को हमें काट कर बाहर निकाल देना है। इन प्लास्टिक के पीसेस को आप प्लास और कटर की मदद से आसानी से काट कर निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो इस वीडियो को लेकर तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं वीडियो डालने के बाद सभी कमेंट के जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों जब मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो आप उसमें भी मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। दोस्तों आप बने रहिए वीडियो के साथ, मैं पूरी जानकारी के साथ मैं आपको इस video में बताऊंगा कि कहां से क्या चीज खरीदनी है।
तो आगे चलते हैं वीडियो में। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है लिथियम सेल। मैं आपको बताता हूँ ये आपको कहाँ से मिलेंगे। ये आपको मिलेंगे लैपटॉप रिपेयर की शॉप से। 60 से 70 रुपए के बीच में आपको एक लैपटॉप की पुरानी battery मिल जाएगी। इनमें आपको एक लैपटॉप की battery में 5 या 6 सेल निकल सकते हैं, जिनमें आधे से ज्यादा सेल ठीक निकलते हैं। अगर वैसे एक सेल आप परचेज करते हैं मार्केट में तो आपको 80 से 90 रुपए के बीच में मिलेगा। तो दोस्तों सबसे अच्छा यही होगा कि आप लैपटॉप रिपेयर की शॉप से एक लैपटॉप की खराब battery ही खरीद लें। 60 से 70 रुपए में मिल जाएगी, क्योंकि इनमें बहुत अच्छी क्वालिटी के सेल लगे होते हैं। तो जो सेल इनमें ठीक निकलेगा वो बहुत अच्छा बैकअप देगा। अब हमारे पास ये वाले सेल ठीक हैं। अब सभी सेल के दोनों सिरों पर सोल्डरिंग कर लीजिए। दोस्तों हो सकता है कि ये सेल सीधे सोल्डरिंग ना पकड़ें, तो आप इनके सिरों को सैंड पेपर या फाइल से थोड़ा घिस लें, जिससे ये आसानी से सोल्डरिंग पकड़ लेंगे। ये देखिए ऐसे। अब देखेंगे इनको लगाने का तरीका। दोस्तों बहुत सी वीडियो में मैंने देखा है कि वो बताते हैं इस सिरे को यहाँ पर सोल्डर करना है, ये वायर इसके साथ सोल्डर करनी है। तो ऐसी वीडियो को देखकर बस आप उसी टाइप की battery बना सकते हैं जैसी उस वीडियो में बनाकर दिखाई गई है। लेकिन दोस्तों आप इस वीडियो को एंड तक देखिए, मैं आपको इस वीडियो में शुरू से आखिर तक की सारी जानकारी दूंगा ताकि आप अपनी जरूरत के हिसाब से जितने चाहे उतने एम्पियर की battery, छोटी या बड़ी, हर तरह की battery आसानी से बना सकें। और इसके लिए बेशक आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की ज़्यादा जानकारी ना भी हो तब भी आप ये आसानी से कर पाएंगे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों किसी भी battery को जब हम सीरीज में जोड़ते हैं तो उसकी वोल्टेज बढ़ती है, और जब हम किसी battery को पैरेलल में जोड़ते हैं तो उसका एम्पियर बढ़ता है। ये देखिए ये एक सेल है, इसकी वोल्टेज 4.2 वोल्ट है और इसका करंट है 2000 mAh यानी 2 AH, आप इसे 2 एम्पियर भी कह सकते हैं। तो ऐसी दो battery को जब हम सीरीज में जोड़ेंगे तो हमें यहाँ पर इन दोनों battery की वोल्टेज को मिलाकर मिलेंगे 8.4 वोल्ट, लेकिन इसका करंट उतना ही रहेगा 2 एम्पियर। और अगर हम इन दोनों सेल को पैरेलल में जोड़ते हैं तो हमें यहाँ पर वोल्टेज मिलेगी 4.2 वोल्ट, लेकिन इसका करंट डबल हो जाएगा। इस battery का 2 एम्पियर और इस battery का 2 एम्पियर मिलाकर हमें यहाँ पर मिलेगा 4.2 वोल्ट और इसका करंट होगा 4 एम्पियर। 12 वोल्ट की battery बनाने के लिए हमें यहाँ पर तीन सेल को सीरीज में लगाना होगा, तो हमें यहाँ पर मिलेगा 4.2 इंटू थ्री यानी कि 12.6 वोल्ट। अगर हम ये battery तीन सेल से बनाते हैं तो ये battery बनेगी 12 वोल्ट 2 AH की। और अगर हम इसके पैरेलल में तीन सेल और लगा देते हैं तो ये battery बनेगी 12 वोल्ट 4 AH की। और अगर तीन सेल और जोड़ देते हैं तो ये battery बनेगी 12 वोल्ट 6 AH की। ऐसे ही आप अपनी जरूरत के मुताबिक जितने AH की battery की रिक्वायरमेंट हो उतने AH की battery बना सकते हैं। लेकिन अभी हम बाइक के लिए battery बना रहे हैं जो पहले थी 12 वोल्ट 2.5 AH की, तो हम इसमें यूज करेंगे 6 सेल, तो ये हो जाएगी 4 AH की, मतलब पहले से भी ज्यादा बैकअप देने वाली। अब दोस्तों हमें चाहिए इस battery के लिए एक BMS circuit board. दोस्तों ये बहुत जरूरी है। आपने ऐसी बहुत सी वीडियो देखी होंगी जिनमें ऐसे तीन सेल या मोबाइल की battery को सीरीज में जोड़कर battery बनाकर दिखाते हैं, लेकिन दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। Lithium cell over charging, deep discharge या शॉर्ट सर्किट होने पर फट भी सकती है। इसीलिए आप देखते होंगे जहां भी लिथियम सेल यूज होता है वहां बीएमएस बोर्ड के साथ ही यूज होता है, जैसा कि आप मोबाइल की battery में भी देखते होंगे। तो लिथियम battery का यूज हमेशा बीएमएस बोर्ड के साथ ही करें। ये आपको होलसेल मार्केट में एक सौ पचास रुपए का मिलेगा और रिटेल मार्केट में एक सौ अस्सी से लेकर दो सौ रुपए तक मिल जाएगा। ये दस एम्पियर, बीस एम्पियर, चालीस एम्पियर सभी एम्पियर रेंज में आता है। हम जो battery बना रहे हैं वो चार एम्पियर की है। हमारा काम दस एम्पियर वाले बीएमएस बोर्ड से भी चल जाता है, लेकिन अभी मेरे पास ये बीस एम्पियर का ही अवेलेबल है, तो हम इसी बीएमएस बोर्ड का यूज करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम करते हैं सेल के कनेक्शन। पहले मैं एक बार आपको सर्किट में समझा देता हूं, उसके बाद फिर करेंगे सोल्डर। मैंने इन सभी में निशान लगा दिया है, ये सिरा पॉजिटिव है और ये वाला सिरा है नेगेटिव। अब हमें जितने एम्पियर की battery बनानी है, मतलब दो एम्पियर की बनानी है तो तीन सेल लगेंगे, चार एम्पियर की बनानी है तो छह सेल लगेंगे और सिक्स एम्पियर की बनानी है तो नौ सेल लगेंगे। ये देखिए ये सीरीज में ही है, लेकिन हमने इनको फोल्ड कर लिया है ताकि ये कम जगह घेरे। अब हम ऐसी ही एक और सीरीज बना के इनको आपस में पैरेलल में जोड़ देंगे। अब हम इन सभी बैटरीज को टेप की मदद से चिपकाकर एक बंडल बना देंगे। अब करते हैं बीएमएस सर्किट के कनेक्शन। ये देखिए दोस्तों, नेगेटिव और पॉजिटिव को छोड़कर इसके अलावा इस पर चार पॉइंट बने हुए हैं जिन पर हमें इन सेल के कनेक्शन करने हैं। ये हैं zero volt, four point two volt, eight point four volt और ट्वेल्व पॉइंट सिक्स वोल्ट। दोस्तों किसी भी battery के नेगेटिव साइड में जीरो वोल्ट गिना जाता है। जैसे ये एक फोर पॉइंट टू वोल्ट का सेल है तो यहाँ नेगेटिव पर जीरो वोल्ट गिना जाएगा और यहाँ पॉजिटिव के साइड पर हमें मिलेगा फोर पॉइंट टू वोल्ट। तो ऐसे ही पूरी सीरीज में हमारे जीरो वोल्ट होते हैं यहाँ नेगेटिव पॉइंट स्टार्ट। पहला कनेक्शन हम यहाँ से करेंगे नेगेटिव पॉइंट से, ये जो जीरो लिखा हुआ है इस पॉइंट पर।
इसके बाद हमें यहाँ पर मिलेंगे 4.2 वोल्ट। देखिए इस पॉइंट पर भी लिखा हो 4.2 वोल्ट, तो ये कनेक्शन हम यहाँ पर कर देंगे। अब इन दोनों सेल की वोल्टेज मिलाकर 4.2 प्लस 4.2 हमें मिलेगा यहाँ पर 8.4 वोल्ट। देखिए यहाँ इस बोर्ड पर भी लिखा हुआ है 8.4 वोल्ट, तो एक कनेक्शन यहाँ से इस पॉइंट पर कर देंगे। अब इन तीनों सेल की वोल्टेज देखिए ऐसे सीरीज में लगे हुए हैं, तो इन तीनों की वोल्टेज मिलाकर हो जाएंगी 12.6 वोल्ट। तो यहाँ पे देखिए इस पॉइंट पर लिखा है 12.6 वोल्ट, तो यहाँ से एक कनेक्शन हम इस पॉइंट पर जोड़ देंगे। अब ये जो दो पॉइंट बचे हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, इनसे हमें इन सेल की वोल्टेज आउट होकर मिलेगी। ये देखिए अब हमें इन दोनों पॉइंट पर 12 वोल्ट मिल रहे हैं। चलिए दोस्तों अब इन सेल्स को battery के कवर के अंदर फिट कर देते हैं। अब देखिए इसमें काफी जगह बची हुई है, तो इसमें हम फोम या प्लास्टिक की सीट वगैरह डाल के इन सेल्स को अच्छी तरह फिट कर देंगे ताकि ये अंदर हिले ना। अब हम इसके टॉप कवर में देखिए पहले से जो कनेक्शन बने हुए हैं नेगेटिव और पॉजिटिव के, तो इस बीएमएस बोर्ड से जो नेगेटिव और पॉजिटिव कनेक्शन आएंगे वो इनके साथ हम जोड़ देंगे, नेगेटिव के साथ नेगेटिव और पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव। दोस्तों ये वाले कनेक्शन करने के लिए आप कम से कम 1.5 mm का वायर यूज करें, वो भी कॉपर का। इसके लिए आप आमतौर पर घरों में वायरिंग के लिए जो यूज होती है वो वाली वायर भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम इस battery को जहां से हमने काट के खोला था वहां से वापस से चिपका देंगे। इसके लिए आप फेविक्विक का यूज कर सकते हैं या एरल्डाइट का यूज कर सकते हैं। फिलहाल मैं फेविक्विक का यूज करूंगा। ये देखिए battery अब पूरी तरह से चिपक चुकी है अच्छी तरह से, लेकिन ये कटिंग का निशान जो दिख रहा है इसके लिए हम एक ग्रीन कलर की पीवीसी टेप लेंगे, जो इलेक्ट्रिकल टेप होती है वो वाली, तो उसको इस पे लगा देंगे तो ये फिर काफी अच्छी दिखाई देगी। दोस्तों पहले की अपेक्षा ये battery काफी लाइट वेट हो गई है, लेकिन इसकी battery कैपेसिटी बढ़ गई है। पहले ये 2.5 एम्पियर थी और अब ये बन गई है 4 एम्पियर की। देखिए दोस्तों मेरे पास यहाँ पे एक बाइक का हॉर्न है, मैं इसको आपको बजा के दिखाता हूँ।
देखिए कि इतना लाउड बज रहा है। इसके अलावा मेरे पास एक बाइक की लाइट का बल्ब भी है, मैं इसे भी आपको जला कर दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये काफ़ी पावरफुल होता है और काफ़ी एम्पियर लेता है और ये कितनी अच्छे से जल रहा है इस पे। चलिए इसको बाइक में लगाते हैं और फिर देखते हैं कैसे परफॉर्मेंस देती है। तो देखा आपने दोस्तों, इसका हॉर्न कितना लाउड बज रहा है बाइक के अंदर भी। और ये हम अभी बैकलाइट जला के देखते हैं। ये देखिए बैकलाइट भी कितनी ब्राइट जल रही है इसकी। तो दोस्तों ऐसे ही आप अपनी कोई भी 12 वोल्ट की खराब battery को ठीक कर सकते हैं और अब आपको कभी भी नई battery खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
दोस्तों इनमें से कोई भी पार्ट्स अगर आपको ऑफलाइन मार्केट में ना मिल पाए तो मैंने ऑनलाइन मंगवाने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आप वहां से भी मंगवा सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाइए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।